हेलो फ्रेंड्स, मैं Jyoti Madotra आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपनी Lucent gk की ज़बरदस्त सीरीज़ में। और आज इस सीरीज़ का है लेक्चर नंबर 23। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हम लूसेंट की biology कंप्लीट कर रहे हैं वर्ड टू वर्ड, और काफ़ी सारे सिस्टम जो हैं वो हम biology में कंप्लीट कर चुके हैं। और पिछली वीडियो में हमने endocrine system को स्टार्ट किया था। आज उसी सीरीज़ का है लेक्चर नंबर 23 और आज की वीडियो में हम endocrine system का पार्ट टू कवर करेंगे और काफ़ी सारे सिस्टम देखेंगे, काफ़ी सारे ग्लैंड्स के बारे में बात करेंगे जो endocrine system में आते हैं। अगर आप ssc, बैंक, railway या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो सारी की सारी वीडियोस का लिंक या पूरी की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप बाकी की वीडियोस भी जाके देख सकते हैं। तो देखो, पिछली वीडियो में हमने क्या क्या कवर कर लिया था। पिछली वीडियो में एक तो हमने endocrine gland और exocrine glands को देखा था कौन कौन से होते हैं। उसके बाद हमने pituitary gland को देखा था, उसके hormones को समझा था और उनके फंक्शंस को समझा था। उसके बाद फिर हमने thyroid gland को देखा था, जिसमें हमने thyroxine हार्मोन के बारे में डिस्कस किया था और क्या क्या कमी हमारी बॉडी में, क्या क्या disease हमारी बॉडी में हो सकते हैं अगर हमारी बॉडी में thyroxine हार्मोन की कमी हो जाती है तो। तो इतना ही हमने पिछले वीडियो में किया था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कौन कौन सी disease हो सकती हैं अगर thyroxine हार्मोन हमारी बॉडी में एक्सेस में हो जाए। ठीक है, अगर thyroid gland जो होता है वो thyroxine हार्मोन को बहुत ज़्यादा अपनी बॉडी में रिलीज कर दे तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो उससे क्या होगा, देखो हमने गोइटर के बारे में डिस्कस किया था पिछली वीडियो में कि अगर बहुत अगर हमारे खाने में आयोडीन की कमी हो जाती है तो हमें गोइटर हो सकता है, और गोइटर को दूर करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, आयोडीन वाला ज़्यादा खाना खाना चाहिए। ठीक है, और इसमें क्या होता है, हमारा गला जो है वो काफ़ी ज़्यादा मोटा हो जाता है क्योंकि जो हमारा thyroid gland है वो क्या हो जाता है, एक्सपैंड हो जाता है। ठीक है, और अगर disease जो उसकी बात करें जो कि ज़्यादा होने की वजह से होते हैं thyroxine ग्लैंड के, तो वो है एक्सोथैल्मिक गोइटर। इसमें क्या होता है, इसमें हमारा गले पे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इसमें जो अपनी आईज होती है ना, आईज वो बल्जिंग आउट, इसका मतलब क्या होता है, जो अपनी आंखें हैं ना वो बाहर की तरफ बाहर की तरफ निकलना स्टार्ट कर देती है, थोड़ी सी मोटी मोटी होकर बाहर की तरफ आना स्टार्ट कर देती हैं। ठीक है, और इससे क्या होता है, हमारा एक और प्रॉब्लम होती है, इससे हमारा मेटाबॉलिक रेट जो है वो भी इंक्रीज हो जाता है। एक तो आइज़ बाहर आना स्टार्ट हो जाती है अगर हमारी बॉडी में thyroxine ज़्यादा अमाउंट में प्रोड्यूस होता है तो उस बीमारी को बोलते हैं एक्सोथैल्मिक गोइटर। इससे क्या होगा, आइज़ बाहर आना शुरू हो जाती है और ऊपर से जो मेटाबॉलिक रेट है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी कि अपनी बॉडी में जितने भी केमिकल रिएक्शन हो रहे हैं वो बढ़ जाते हैं। ठीक है, अगला है फिर पैराथायरॉयड ग्लैंड। देखो पहला ग्लैंड हमने pituitary gland किया, दूसरा ग्लैंड किया thyroid gland, तीसरा ग्लैंड जो हम पढ़ रहे हैं वो है पैराथायरॉयड ग्लैंड। ये कहाँ पे सिचुएटेड होते हैं, this is situated in the back of the thyroid gland. मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में जो thyroid gland होता है वो ये देखो, अगर अपनी शक्ल है तो ये जो है thyroid gland अपना गले में प्रेजेंट होता है लेरिंग्स के पास। लेकिन अगर इसकी पैराथायरॉयड ग्लैंड की बात करें तो ये thyroid gland के पिछली साइड होते हैं, राइट साइड में। ठीक है, ये गले में ही प्रेजेंट होते हैं पैराथायरॉयड ग्लैंड। देखो पता चल रहा है thyroid gland के पास होता है बैक साइड में, वो भी राइट साइड में। ठीक है, तो दो हार्मोन जो है वो सिक्रीट करता है पैराथायरॉयड ग्लैंड। पहला होता है पैराथायरॉयड हार्मोन, जो कि इस ग्लैंड के नाम से ही है parathyroid hormone. This hormone is secreted when there is a deficiency of calcium in the blood. अगर अपने ब्लड में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है? पैराथायरॉयड हार्मोन सिक्रीट होता है। इसको कौन सिक्रीट करता है? पैराथायरॉयड ग्लैंड सिक्रीट करता है। और पैराथायरॉयड ग्लैंड कहाँ पे सिचुएटेड होता है? वो हमारी नेक में सिचुएटेड होता है, thyroid gland के पास, thyroid gland के बैक साइड में, वो भी राइट साइड में, बैक साइड में, ठीक है। ये हो गया पैराथायरॉयड हार्मोन, हमें पता चल गया अगर कैल्शियम की कमी हमारे ब्लड में हो जाती है तब ये रिलीज होता है। दूसरा जो है, दूसरा जो हार्मोन है वो है कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन जब रिलीज होता है जब ज़्यादा ही कैल्शियम अपने ब्लड में प्रेजेंट हो जाता है। अगर कैल्शियम की कमी हो जाती है तो पैराथायरॉयड हार्मोन, अगर कैल्शियम बहुत ज़्यादा रिलीज हो जाता है ब्लड में तो होता है कैल्सीटोनिन। देखो इसके नाम से पता चल रहा है कैल्शियम की वजह से जो रिलीज हो रहा है, कैल्शियम के ज़्यादा होने की वजह से कैल्सीटोनिन, ठीक है। तो जो हार्मोन सिक्रेट होते, होते हैं पैराथायरॉयड ग्लैंड से, पैराथायरॉयड ग्लैंड जो हार्मोन सिक्रेट करता है वो किस लिए सिक्रेट करता है? ब्लड कैल्शियम की वजह से ही सिक्रेट करता है। यानी कि ब्लड में अगर कैल्शियम ज़्यादा हो रहा है तब कैल्सीटोनिन, अगर अपने ब्लड में कमी हो रही है कैल्शियम की तो पैराथायरॉयड ग्लैंड। तो पैराथायरॉयड ग्लैंड जोन से दो हार्मोन रिलीज करता है, दोनों ही कैल्शियम के अमाउंट को चेक करने के लिए करता है ब्लड में, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई हमें। इसके बाद, इसके बाद अगर हम देखें, इसके बाद देखेंगे हम एड्रीनल ग्लैंड्स को। देखो तीन ग्लैंड्स अपने कवर हो गए, pituitary gland कवर हो गया, thyroid gland कवर हो गया, पैराथायरॉयड ग्लैंड कवर हो गया। एड्रीनल ग्लैंड, अब एड्रीनल ग्लैंड कहाँ पे होता है और ये कैसा होता है, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था एड्रीनल ग्लैंड के बारे में, फिर भी मैं एक बार आपको दोबारा से इसकी इमेज दिखाना चाहती हूँ, आप एक बार देख के समझ सकते हो बहुत ईजिली। तो देखो यार, ये जो मैंने आपको बताया था ये अपनी किडनीज हैं दोनों, और इनके ऊपर जो ये रखा हुआ है ये देखो येलो से कलर का, ठीक है, समोसे जैसा लग रहा है ये, ये है अपने एड्रीनल ग्लैंड्स, ये अपने एड्रीनल ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है। जो किडनीज के ऊपर ये रखे हुए हैं ना दो चीज़, ये अपने एड्रीनल ग्लैंड्स होते हैं। तो हमें इनकी सिचुएशंस का तो पता लग गया कि कहाँ पे ये सिचुएटेड होते हैं बॉडी में, किडनी के ऊपर, ठीक है। उसके बाद एड्रीनल ग्लैंड के दो पार्ट होते हैं। देखो इसी को हमने नीचे से दिखा रखा है इलेबोरेट करके इसी पार्ट को। तो एक तो बाहर वाला पोर्शन जो कि येलो कलर का दिख रहा है, इसको हम बोलते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स, ठीक है, इसको तो हम बोलेंगे एड्रीनल कॉर्टेक्स। मैंने आपको पिछली वीडियो में एड्रीनल ग्लैंड, वो endocrine gland की ही पिछली वीडियो में बताया था इसके बारे में। और जो अंदर वाला पोर्शन है जो कि ब्राउन कलर का आपको दिखाई दे रहा है, इसको बोलते हैं एड्रीनल मेडुला, ठीक है। तो जो बाहर वाला है येलो कलर का, ये है एड्रीनल कॉर्टेक्स, और जो अंदर वाला है ब्राउन कलर का, ये है एड्रीनल मेडुला। तो हमें इसके बारे में पता चल गया एड्रीनल ग्लैंड। अब इसके hormones वगैरह देखेंगे हम, कौन कौन से hormones जो है ये सिक्रीट करते हैं और उनका क्या फंक्शन होता है। तो देखो adrenal gland, these are two parts होते हैं इस ग्लैंड के। आउटर पार्ट को बोलते हैं कोर्टेक्स, जो कि मैंने आपको दिखा दिया येलो कलर की, वो बाहर मोटी सी लेयर थी, और इनर पार्ट को बोलते हैं मेडुला, जो कि ब्राउन कलर का था, ठीक है।
Hormones कौन कौन से, देखो अभी जो एक कोर्टेक्स है वो अलग हार्मोन रिलीज करता है और जो इनर पार्ट यानी कि जो मेडुला है वो अलग से हार्मोन रिलीज करता है एड्रिनल ग्लैंड में। तो दोनों अपने अपने अलग हार्मोन रिलीज करते हैं। तो पहले तो हम पढ़ेंगे कि ये कोर्टेक्स जो है बाहर वाला पोर्शन वो कौन से हार्मोन रिलीज कर रहा है। तो हार्मोन जो कोर्टेक्स रिलीज करता है उनके फंक्शन देखेंगे। पहला जो हार्मोन है जो कोर्टेक्स रिलीज करता है वो है ग्लूकोकोर्टिकोइड्स। ग्लूकोकोर्टिकोइड्स का क्या मतलब हुआ, ये हार्मोन क्या करता है, देखो ग्लूकोज से पता चल रहा है यानी कि मतलब ग्लूकोजन, ठीक है, ग्लूकोज ऐसा कुछ है, ठीक है। तो ग्लूकोज जो है वो किससे बनती है हमारी बॉडी में, ग्लाइकोजन की फॉर्म में वो स्टोर होती है कार्बोहाइड्रेट से। तो इसका मतलब कार्बोहाइड्रेट्स तो इसमें आएगा ही। तो मेटाबॉलिज्म किस किस का करता है ये वाला हार्मोन, कार्बोहाइड्रेट्स का, प्रोटीन्स का और फैट्स का। तीन चीज़ों का ये मेटाबॉलिज्म करता है, कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स। एक हार्मोन हमें पता चल गया जो कि कोर्टेक्स रिलीज करता है। अगला जो हार्मोन कोर्टेक्स रिलीज करता है वो है मिनरल कॉर्टिकॉइड्स। मिनरल कॉर्टिकॉइड्स को देखेंगे, इसका मेन फंक्शन क्या है, reabsorption of ion by kidney ducts. अगर कोई आयन जैसे अपने जो ब्लड है वो किडनी में प्योरीफाई करने के लिए आता है, ठीक है, अब वो ब्लड हमें लग रहा है कि वो, ठीक है, कोई चीज़ हमें लगता है कि भाई ये जो है वेस्ट है, इसको हमें यूरिन के थ्रू बाहर निकाल देना चाहिए, लेकिन फिर क्या होता है, फिर किडनी डक्ट्स जो हैं फिर भी जो हमारे काम के जो आयंस होते हैं उनको दोबारा से एक बार, दो बार, दो तीन बार फिल्ट्रेशन होता है ना किडनी के अंदर, तो जो आयंस हमारे काम के होते हैं उसको दोबारा से रीएब्जॉर्ब कर लेता है किडनी। तो उसके लिए हमारा मिनरल कॉर्टिकॉइड्स रिलीज होता है। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, जो आयंस हमारे काम के हैं उनको दोबारा से रिलीज करवा देना, किन के थ्रू, किडनी डक्ट्स के थ्रू। और क्या चेक करता है, and to control the quantity of other ions आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो और भी जो आयंस है अपनी बॉडी में उनकी भी क्वांटिटी को ध्यान रखता है कि कौन सी कोई ज़्यादा नहीं हो रहा, कोई कम नहीं हो रहा। तो दो चीज़ों का ध्यान रखते हैं मिनरल कॉर्टिकॉइड्स, एक तो किडनी के अंदर जो आयंस है उनको रीएब्जॉर्ब करने का, दूसरा अपनी बॉडी में कोई आयन की कमी नहीं हो रही या कोई एक्सेस में नहीं हो रहा, इस चीज़ का भी ध्यान रखता है, ठीक है। तीसरा एड्रिनल ग्लैंड का जो देखो एड्रिनल ग्लैंड का जो कोर्टेक्स है वो तीसरा हार्मोन रिलीज करता है सेक्स हार्मोन। ये क्या करता है, it control the sexual behaviour and secondary sexual characters of an organism. तो यार सेक्स हार्मोन का क्या काम होता है, ये सेक्सुअल बिहेवियर को देखता है और सेक्सुअल जो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स होते हैं किसी भी ह्यूमन बींग के उनको चेक करता है, ठीक है। इसके बाद देखो नोट जो है कोर्टेक्स के बारे में वो क्या है, cortex is essential for life. Cortex जो है अपनी बॉडी में, हमें लगता है ना कई बार हमने इसके बारे में पहले इतने डिटेल में नहीं स्टडी किया, हमें लगता है किडनी तो इंपॉर्टेंट है लेकिन किडनी के कोर्टेक्स के बारे में हमने कभी नहीं सोचा यार ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपनी बॉडी के लिए, ठीक है। अगर कोर्टेक्स जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर इसको बॉडी से बाहर अगर हम निकाल देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो इंसान है वो एक या दो हफ्ते के लिए ज़िंदा रह पाएगा, उसके बाद वो मर जाएगा। तो कोर्टेक्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपनी लाइफ के लिए, इसके बिना हम सिर्फ एक या दो हफ्ते के लिए ही ज़िंदा रह सकते हैं। दूसरी बात क्या आती है, in case of deformation of cortex. देखो डिफॉर्मेशन का क्या मतलब है, शेप चेंज होना, ठीक है, किसी की डिफॉर्मेशन का यही मतलब होता है किसी चीज़ की शेप को चेंज करना, डिफॉर्मेशन होता है, शेप को चेंज कर रहा है, ठीक है। तो अगर इसके कॉर्टेक्स की डिफॉर्मेशन होती है तो क्या होता है, the process of metabolism get disturbed, क्योंकि कॉर्टेक्स की वजह से ही हमारा ये हार्मोन रिलीज हो रहा था, इसी की वजह से मेटाबॉलिज्म हो रहा था कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का। तो अगर उस कॉर्टेक्स की कोई भी दिक्कत आएगी कोई भी चीज़ में तो अपना मेटाबॉलिज्म बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होगा और उससे हमें एक डिजीज़ हो सकती है और डिजीज़ का नाम है एडिसन्स डिजीज़, ठीक है। तो क्लियर हो गई हमें चीज़ ये। अगर हमारी बॉडी में कॉर्टेक्स में कोई कमी आती है तो हमें मेटाबॉलिज्म में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगी और उससे हमारी बॉडी में एक डिजीज़ पैदा हो सकती है, उस डिजीज़ का नाम है एडिसन्स डिजीज़, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए। इसके बाद हम देखेंगे, इसके बाद देखेंगे कि जो ये मेडुला है अंदर वाला, ये कौन कौन से हार्मोन रिलीज कर रहा है और उनका क्या क्या फंक्शन होता है, ठीक है जी। तो एड्रीनल ग्लैंड्स में एक पार्ट अपना कवर हो चुका है, दूसरा पार्ट हम देखेंगे hormone secreted by medulla and their function. तो इस उनके फंक्शन और कौन कौन से हार्मोन जो है वो मेडुला सिक्रेट करता है। पहला जो है वो है एपिनेफ्राइन हार्मोन। ये एक अमीनो एसिड होता है। अमीनो एसिड्स आपको पता है ना, प्रोटीन्स को जब हम प्रोटीन्स को डाइजेस्ट कर लेते हैं, प्रोटीन्स जो है लास्ट में अपनी बॉडी में चेंज होकर क्या बनते हैं, अमीनो एसिड्स बनते हैं, ठीक है, जो कि अपनी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होते हैं। जो भी हम प्रोटीन्स खाते हैं वो लास्ट में चेंज होने के बाद, डाइजेशन के बाद अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो एपिनेफ्राइन क्या होता है, ये एक तरीके का अमीनो एसिड होता है और ये कौन सिक्रीट करता है, मेडुला। दूसरा होता है नॉन एफि, नॉन एपी एफ सॉरी नॉर एपिनेफ्राइन, ये भी ये भी क्या होता है, एक तरीके का अमीनो एसिड होता है, ठीक है। तो एपिनेफ्राइन ये भी एक अमीनो एसिड है। दूसरा है नॉर एपिनेफ्राइन, ये भी एक तरीके का अमीनो एसिड है। तो यानी कि जो मेडुला सीक्रेट कर रहा है वो दोनों ही हार्मोन कैसे हैं, मेडुला जो सीक्रेट कर रहा है दोनों ही हार्मोन कैसे हैं, वो अमीनो एसिड्स हैं। अब इनका वर्क देखेंगे क्या करते हैं। तो देखो लिखा हुआ है the work of both the hormones is similar, दोनों ही हार्मोन्स का काम जो है वो काफ़ी सेम है। These equally increase the relaxation and contraction of heart muscle. तो आपको पता है जो अपना दिल होता है, हार्ट होता है, वो क्या करता है, हार्ट बीट करता है, ठीक है, हार्ट बीट होते हैं। और हार्ट बीट आपको पता होगा, जब मैंने आपको सर्कुलेटरी सिस्टम कवर करा दिया है, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हार्ट बीट जो हम कर, हार्ट बीट क्यों होती है, मैंने आपको बताया था हार्ट बीट होती है अगर अपनी जो हार्ट की मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है और रिलैक्स होती हैं। तो बार बार जो हार्ट की मसल कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होंगी, यानी कि एक बार छोटी हो गई, बड़ी होगी, छोटी हो गई, बड़ी होगी, उसकी वजह से जो हमारा हार्ट है वो बीट करता है। तो वो कॉन्ट्रैक्शन में मसल, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में जो हेल्प है हार्ट की मसल्स की, वो कौन करता है, दोनों के दोनों हार्मोन्स करते हैं, जो कि मेडुला सीक्रेट करता है। और कहाँ पे सीक्रेट करता है, किडनी के ऊपर वाला जो पोर्शन एड्रिनल ग्लैंड्स में। तो एड्रिनल ग्लैंड्स में एक पार्ट होता है मेडुला, मेडुला दो हार्मोन सीक्रेट करता है, एपिनेफ्राइन और दूसरा है नोर एपिनेफ्राइन। ये दोनों हार्मोन्स अमीनो एसिड होते हैं, इनका काम बिल्कुल सिमिलर होता है कि हार्ट के मसल को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करने में हेल्प करते हैं।
इसकी वजह से एक और काम होता है, ब्लड प्रेशर अपना बढ़ता है या डिक्रीज होता है, वो भी किन पे डिपेंड करता है, एपिनेफ्राइन और नॉन नोर एपिनेफ्राइन पे डिपेंड करता है। क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट जल्दी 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 कर देंगे तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा और थोड़ा सा स्लो कर देंगे तो डिक्रीज हो जाएगा। तो ये दोनों ही चीज़ों का भी ध्यान ये चीज़ ये रखते हैं कि अपना बीपी को कंट्रोल करने में भी हेल्प करते हैं कि सही रहे, ठीक है। अगर मान लो अपना सडन स्टॉप हो जाता है हार्ट बीट में, अपना दिल धड़कना बंद कर देता है, तो एपिनेफ्राइन जो है वो हेल्पफुल होता है रीस्टार्टिंग द हार्ट बीट। अगर बाय चांस अपना दिल धड़कना बंद कर देता है तो एपिनेफ्राइन हार्मोन जो है वो उसको मदद करता है दोबारा से धड़कने में, ठीक है। अगर ये नहीं होगा तो समझ ही सकते हो हम तभी के तभी ऊपर पहुंच जाएंगे। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई अगर अपना दिल धड़कना बंद कर देता है तो उसको काफ़ी हेल्प करता है दोबारा स्टार्ट करने में, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हो गई। उसके बाद आती है देखो ये जो, जो ये भी इंपॉर्टेंट है, hormone secreted by adrenal gland is called fight flight fright fight hormone. देखो जो एड्रिनल ग्लैंड के जो है हार्मोन, उनका नाम फ्लाइट, फाइट, फ्लाइट और फ्राइट हार्मोन क्यों रखा गया है, इसका पीछे भी एक बहुत लॉजिक है कि भाई जैसे भी हम कभी भी किसी से लड़ाई वगैरह करते हैं या किसी लड़ाई करते हैं तो अपनी जो हार्ट बीट है वो जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। दूसरा है फ्लाइट, अगर हम मान लो हम कहीं से भाग रहे हैं, भाई तेज़ी से भाग रहे हैं, उड़ना उड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और तीसरा है फ्राइट, यानी कि हम किसी चीज़ से देख के डर गए हैं। जैसे मान लो एकदम से हमारे पास, गर्ल्स के लिए मैं कहूँगी मान लो एकदम से कॉकरोच छिपकली कुछ आ जाए, बॉयज़ के लिए भी मैं कहूँगी मान लो एकदम से तुम्हारे सामने शेर वगैरह कुछ आ जाए, ठीक है। तो क्या होता है जब हम कभी बहुत ज़्यादा डर जाते हैं, ज़रूरी नहीं है इसी वजह से डरें, किसी वजह से भी डर जाते हैं, कोई एकदम से पीछे से आके हमें हिला दे, तो उससे क्या होता है हमारे जैसे जो बाल होते हैं ना, छोटे छोटे बाल होते हैं जो हमारे मतलब बाजू वगैरह पे, ठीक है, वो खड़े हो जाते हैं, जिनको हम कहते हैं रोंगटे खड़े हो गए, भाई डर लग गया, ठीक है, ठंड वगैरह होती है तब भी होता है। तो ये जो है ये एड्रीनल ग्लैंड्स की वजह से ही होता है। एड्रीनल ग्लैंड जब सीक्रेट होते हैं ना, एड्रीनल ग्लैंड सीक्रेट होते हैं, उनकी वजह से ही अपनी बॉडी में चेंजेस आते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा अगर आपके पीछे कुत्ता वगैरह पड़ जाता है तो आपका जो दिल है बहुत तेज़ी से धड़कना शुरू कर देता है और आप पूरी स्पीड से, जितनी आपकी होती भी नहीं उस स्पीड से भागने शुरू कर देते हो, ठीक है ना। तो वो भी जो फ्लाइट वाला केस है, फ्राइट कि आप डर गए हो, और फाइट वाला केस जब आपकी लड़ाई वगैरह हो रही है तो तब भी आप बहुत ज़ोर ज़ोर से कुछ भी बोले जा रहे हो, ठीक है। एंड वो जो है वो सब कुछ किसकी वजह से होता है, एड्रिनल ग्लैंड्स की वजह से। तो है एड्रिनल ग्लैंड्स के हार्मोन रिलीज करते हैं उन टाइम पे। एक तो अपने हार्ट को ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है तब, क्योंकि भाई अगर अपनी सारी की सारी बॉडी को ही एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, ब्लड की रिक्वायरमेंट होती है, अगर ब्लड को पंप नहीं करेगा ना हार्ट, पहुँचाएगा ही नहीं बॉडी तक, तो एनर्जी कैसे मिलेगी पूरी की पूरी बॉडी को। मान लो लड़ाई भी कर रहे हैं तो गालियाँ देने के लिए एनर्जी तो चाहिए ना, और अगर मान लो किसी चीज़ से डर गए हैं या फिर भागना है तो उसके लिए भी एनर्जी चाहिए। तो इसके लिए एड्रिनल ग्लैंड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। दूसरी बात, एक थाइमस है, ये भी एक endocrine gland है। देखो endocrine gland में और एक्सोक्राइन एंडो और exocrine gland में क्या फ़र्क होता है मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था। endocrine gland की जो फर्स्ट पार्ट था उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया था, इससे पहले भी एक बार बता चुकी हूँ। तो अगर आपको पता है ना एंडोक्राइन और exocrine glands में क्या फ़र्क होता है वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है, ताकि मेरे को पता लगे कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो क्वेश्चन आपको ज़रूर से सॉल्व करना चाहिए, अगर आप वीडियो देख रहे हो ना तो आंसर आपको ज़रूर करना चाहिए। अगर आपको नहीं भी आता ना तब भी देखो, बुक से देखने की कोशिश करो या फिर पिछली वीडियो खोल के देखो, फिर जाके आंसर करो, क्योंकि उससे ये फ़ायदा होगा। जब मैंने क्वेश्चन आपको पूछे एंडोक्राइन एक्सोक्राइन, अगर आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, आपको ज़रूर बताना चाहिए ताकि मेरे को पता चले। और दूसरी बात, अगर आपको नहीं आता है ना तो आप बुक में से देखो या मेरी पिछली वीडियो में से देखो, तो आपको एक नॉलेज एक्स्ट्रा मिल जाएगी यहाँ से, तो वो चीज़ आपके लिए बेनिफिट होती है। इसलिए मैं क्वेश्चन बीच बीच में पूछती रहती हूँ, तो आपको ज़रूर से ज़रूर इस चीज़ को आंसर करना चाहिए। दूसरी एक बात आती है, थाइमस भी एक endocrine gland है जो कि कहाँ पे पाया जाता है, चेस्ट कैविटी में। अपनी चेस्ट में एक थाइमस नाम का एक endocrine gland पाया जाता है और ये कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, ये हार्मोन रिलीज करता है थाइम थाइमोसिन। तो थाइमस जो है endocrine gland कहाँ पे पाया जाता है, चेस्ट में पाया जाता है, चेस्ट की कैविटी में। और कौन सा हार्मोन ये रिलीज करता है, थाइमोसिन हार्मोन रिलीज करता है। तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे, ये इतना ही था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ें थी। एंडोक्राइन जो सिस्टम है वो भी अपना कवर हो चुका है। इसके बाद फिर हम अपना रेस्पिरेटरी सिस्टम स्टार्ट करेंगे। उसके अलावा अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी प्रॉब्लम है या किसी भी चीज़ से रिलेटेड आप वीडियो चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं रिप्लाई ज़रूर करने की कोशिश करती हूँ, सारों का कर ही देती हूँ अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। तो अगर किसी का नहीं करती तो कोई बुरा ना माने, मेरे को अगर बताओगे तो मैं ज़रूर उस चीज़ पे वीडियो ज़रूर बनाऊंगी और कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो आप बता सकते हो मेरे को कमेंट सेक्शन में। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर कर देना ताकि उनका भी फ़ायदा हो जाए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।